How to fix Redmi Note 8 Pro volume button not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इस Volume Button के प्रॉब्लम को सॉल्व आउट कर सकते हैं। तो कई बार दोस्तों ये इशू जो है सॉफ्टवेयर के वजह से होते हैं या फिर हार्डवेयर के वजह से। तो दोनों में से दोस्तों अगर आपको कोई भी इशू हो रहा हो उसको किस तरीके से फिक्स करना है, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन देने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों Volume Button का जो इश्यू है उसको फिक्स करने के लिए सबसे पहले तो आप मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करके देखिए। उसके बाद अगर प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो ठीक है, नहीं होते तो डिवाइस के कैश वगैरह को आप जो है डिलीट कीजिए। उसके लिए आपको अबाउट फ़ोन पर जाना है, स्टोरेज को ओपन करना है और फ्री अप स्पेस पर जाते हुए आपको क्लीन अप करना है आपका जो भी डिवाइस का कैश है। डिवाइस कैश को क्लीन अप करने के बाद दोस्तों आप ये भी चेक कीजिए अगर आपके फ़ोन पे कोई भी बैड एप्लीकेशन है तो उनको डिलीट कीजिए। बैड एप्लीकेशन दोस्तों कोई भी अननोन ब्राउज़र से इंस्टॉल कर, आ, किया हुआ ऐप जो है उनको अनइंस्टॉल करना है, ठीक है। तो वो सब बैड एप्लीकेशन है और ये डिलीट करने के बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करके दोबारा से Volume Button को दबा के देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है। अगर प्रॉब्लम इसके बाद भी सॉल्व नहीं होते हैं तो दोस्तों आपको करना क्या है, तो नेक्स्ट प्रोसेस में दोस्तों आप जो है अपने मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करके देख लीजिए। अगर सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, तो ये सॉफ्टवेयर के वजह से आपको प्रॉब्लम हो रहा था, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो गया। अगर दोस्तों सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते हैं तो आप दोस्तों जाइए टेक्नीशियन के पास, ये आपके हार्डवेयर का इश्यू हो सकते हैं, तो वही आपका प्रॉब्लम फिक्स करके दे सकते हैं। तो दोस्तों बिना Volume Button के भी आप वॉल्यूम को यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि आप साउंड एंड वाइब्रेशन पर जाते हैं तो यहाँ पे आप वॉल्यूम्स को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों वॉल्यूम कंट्रोल आपको प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा, जाके प्ले स्टोर पर वॉल्यूम कंट्रोल करके सर्च करें, आपको कोई भी एप्लीकेशन मिल जाएगा वॉल्यूम कंट्रोल करने के लिए, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको परमानेंटली फिक्स करना है तो टेक्नीशियन के पास जाके आप फिक्स कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। यह था आपके Volume Button को फिक्स करने का तरीका। Thanks for watching.